कि अब आप करणपुर की हार पर आते हैं। एक मिनट, ये करणपुर की हार जो है इसको लेकर कई सारी परिस्थितियां हैं सामने। जो पार्टी तीन दिसंबर को सत्ता में आई थी स्पष्ट बहुमत लेकर के, एक सौ पंद्रह सीट लेकर के, वो एक डेफर्ड इलेक्शन, उसी चुनाव का जो एक हिस्सा था, उस डेफर्ड इलेक्शन में एक सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी का निधन हो गया था, गुरमीत सिंह कुन्नर का, तो उस निधन की वजह से इलेक्शन डेफर्ड हुआ था। इसको उपचुनाव कह रहे हैं बहुत सारे अखबार भी और बहुत सारे मीडिया में भी। ये उपचुनाव नहीं है, ये डेफर्ड इलेक्शन है। और इस डेफर्ड इलेक्शन में वो पार्टी हार गई जो एक सौ पंद्रह सीटों से स्पष्ट बहुमत लेकर आई थी। <clears throat> ये बहुत इंपॉर्टेंट बात इसलिए है कि ये लोकसभा चुनाव से तीन चार महीने पहले का चुनाव नतीजा है और जीत के तुरंत बाद का नतीजा है। इसलिए surendrapal singh tt की हार का भारतीय जनता पार्टी को विश्लेषण करना चाहिए, बिंदुवार विश्लेषण करना चाहिए। क्या ये जनता के रुख में परिवर्तन का संकेत है? क्या ये surendrapal singh tt की खुद की परिस्थितियां, खुद की छवि, खुद का जनाधार, उसका संकेत है? पिछले चुनाव में वो तीसरे नंबर पर रहे थे। क्या ये इलेक्शन मैनेजमेंट में हुई कमी का संकेत है? जब भाजपा के मुख्यमंत्री वहां चले गए, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष चले गए, भाजपा के सारे कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री वहां मौजूद थे, और चुनाव के दौरान आपने surendrapal singh tt को मंत्री बना दिया। आमतौर पर देश में, आमतौर पर कभी नहीं हुआ देश के इतिहास में, राजनीति में ऐसा कभी नहीं हुआ कि एक व्यक्ति चुनाव लड़ रहा है, चुनाव लड़ते लड़ते उसको मंत्री पद की शपथ दिलाई जाए। कानून है कि छह महीने में जीत कर आ जाए, पर जनता ने ये आपको बाउंस बैक कैसे कर दिया कि आपने मंत्री बनाया, उन्होंने विधानसभा में नहीं आने दिया। ये बहुत बड़ी बात है, छोटी बात नहीं है। भारतीय प्रजातंत्र के लिए बड़ी बात है कि एक व्यक्ति को आपने चुनाव प्रचार के दौरान मंत्री बना दिया और उस व्यक्ति को लोगों ने विधानसभा का चुनाव हरा दिया। ये पांच साल लोगों में विकास की उम्मीद रही होगी, पांच साल लोगों में तबादलों की उम्मीद रही होगी, पांच साल अपने काम होने की उम्मीद रही होगी मंत्री के जरिए। इसके बावजूद कैसे हार गए surendrapal singh tt, इसका विश्लेषण भारतीय जनता पार्टी को करना चाहिए। ये कहने से मात्र कि ये सरकार आई, मुख्यमंत्री की हार या इसकी हार, ये कहने से काम नहीं चलेगा। पार्टी को गहराई से जाना पड़ेगा, वहां के कार्यकर्ता से जानना पड़ेगा कि कार्यकर्ता को साधन दिए गए नहीं दिए गए, कार्यकर्ता को प्रेरणा दी गई नहीं दी गई चुनाव में वोट इकट्ठे करने की, और कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके सारे कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री वहां इकट्ठे हो गए हाजिर लगाने के लिए, कार्यकर्ता उनके साथ सेल्फियां खींचता रहा, कार्यकर्ता गुलदस्ता देता रहा, फोटो खिंचाता रहा, माला पहनाता रहा, उसी में लगा रह गया कार्यकर्ता। और कांग्रेस जो चुनाव हार के आई थी उसने पूरी सतर्कता से और पूरा बेहतर चुनाव प्रबंधन किया। मैंने पहले भी कहा था Penalty Corner में कि वहां एक लाख शेड्यूल कास्ट के वोट हैं दो लाख चालीस हजार में, और ये कांग्रेस के ट्रेडिशनल वोट है।
वही हुआ, कांग्रेस ने अपने विधायकों को शेड्यूल कास्ट के परिवारों में घर घर में डाल दिया और उस इंटैक्ट वोट बैंक को प्लस जो कांग्रेस की विचारधारा के लोग थे और जो गुरमीत सिंह कुन्नर के समर्थक थे जो दुनिया में नहीं रहे, उन्होंने उनके बेटे को सहानुभूति लहर में वोट दे दिए, जीत कर आ गए। तो ये जो पराजय है, ये पराजय मामूली नहीं है और इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि राजेंद्र राठौड़ जैसे चुनाव जीतने का हुनर जानने वाले व्यक्ति आठ दस दिन तक डेरा डाल के वहां बैठे रहे और पार्टी सरकार में थी, सत्ता में आई थी नहीं नहीं, इसके बावजूद ये घटना मामूली नहीं है। इसका विश्लेषण करना चाहिए लोकसभा चुनाव के पहले और विधानसभा चुनाव में जीत के बाद। ये हार है, इसे एक सीट की हार ना माने, इस पर चर्चा भी करें, आत्मविश्लेषण भी करें, मंथन भी करें, ऐसा मेरा सुझाव है। भारतीय जनता पार्टी चूंकि अच्छे बहुमत से सरकार सरकार में है, इससे आगे की दिशा भी मिलेगी और गलतियां भी पकड़ में आएंगी। बहुत सारे विषय थे जिन पर आज मैं चर्चा करना चाहता, समय अभाव के कारण नहीं कर पा रहा। बाकी बातें कांग्रेस को लेकर होंगी, वो कल होगी Penalty Corner में। आज बस इतना ही, नमस्कार।